हेलो गाइज, मेरा नाम है Dr. Lokesh Amaan और इस वीडियो में हम शराब को छोड़ने या छुड़वाने के लिए उपयोग की जाने वाली dizone tablet के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि dizone tablet को कैसे लेना चाहिए, कितनी डोज में dizone tablet को लेना recommended है और कितने दिनों तक dizone tablet को लेना होता है। और यह भी डिस्कस करेंगे कि dizone tablet को लेते समय या दूसरों को देते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन लोगों को इस दवा को नहीं लेना चाहिए। अगर आप शराब को छोड़ना चाहते हैं या आपके परिवार में कोई सदस्य शराब का सेवन बहुत अधिक करता है और आप उनकी शराब को छुड़वाना चाहते हैं तो dizone tablet एक बहुत ही सस्ती और एक प्रभावशाली दवा है। dizone tablet ढाई सौ एम जी और पाँच सौ एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। कीमत की बात करें तो dizone ढाई सौ एम जी टैबलेट की दस टैबलेट की कीमत तीस रुपये है और dizone पाँच सौ एम जी टैबलेट की दस टैबलेट की कीमत सत्तर रुपये है। dizone tablet को ओजोन फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया जाता है। dizone tablet में एक्टिव इंग्रेडिएंट disulfiram होता है। dizone tablet शराब के प्रति बहुत ज़्यादा संवेदनशील होती है। अगर कोई व्यक्ति dizone tablet को लेने के बाद थोड़ी सी भी शराब का सेवन करता है तो dizone tablet और शराब का एक रिएक्शन होता है। रिएक्शन की वजह से व्यक्ति को बहुत तेज सिर दर्द, नोजिया, उल्टी, पसीना आना, ज़्यादा प्यास लगना, त्वचा का लाल होना, शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी होना, चक्कर आना, छाती में दर्द, ब्लड प्रेशर कम होना, घबराहट, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है और दिल की धड़कन तेज हो सकती है। शराब का सेवन अधिक कर लेने पर बेहोशी भी हो सकती है। जब भी व्यक्ति dizone tablet को लेने के बाद शराब का सेवन करता है तो उसको ये परेशानियां होती हैं, जिसकी वजह से उस व्यक्ति में शराब के प्रति नफरत पैदा होने लगती है और वह धीरे धीरे शराब का सेवन करना छोड़ देता है, क्योंकि उसको पता होता है अगर वह थोड़ी सी भी शराब का सेवन करता है तो उसको बहुत ज़्यादा शारीरिक और मानसिक पीड़ा होगी। dizone tablet का रिएक्शन तीस से लेकर साठ मिनट तक रह सकता है, लेकिन शराब का सेवन ज़्यादा करने पर यह इससे लंबा भी रह सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि dizone tablet को कितनी डोज में लेना recommended है। पहले एक से लेकर दो सप्ताह तक dizone पाँच सौ एम जी टैबलेट को दिन में एक बार दिया जाता है या dizone ढाई सौ एम जी टैबलेट को दिन में दो बार भी दे सकते हैं। एक से दो सप्ताह बाद dizone ढाई सौ एम जी टैबलेट को डॉक्टर दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। dizone tablet को दिन में एक बार और शाम के समय लेना recommended है। dizone tablet को कम से कम तीन महीने के लिए लेना होता है और कुछ लोगों में यह treatment बारह महीने या उससे भी अधिक चल सकता है। यह treatment कितना लंबा चलेगा यह सभी व्यक्तियों में अलग अलग होता है, यह कोई फिक्स नहीं होता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो dizone tablet से ज़्यादातर लोगों में कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन dizone tablet की वजह से कुछ लोगों में मुंह का स्वाद खराब हो सकता है और लहसुन के स्वाद की तरह मुंह का स्वाद हो सकता है। शरीर में बहुत ज़्यादा थकान हो सकती है, हाथों पैरों में सुन्नपन व सुई चुभने जैसी संवेदना हो सकती है, सिर दर्द और पुरुषों की सेक्सुअल परफॉर्मेंस कम हो सकती है। ये साइड इफेक्ट सभी को नहीं होते हैं, बहुत ही कम लोगों में ये साइड इफेक्ट नोटिस किए गए हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि dizone tablet को लेते समय आपको क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए? dizone tablet को शुरुआत में लेना शुरू तभी करना चाहिए जब आखिरी 24 घंटे में आपने शराब का सेवन न किया हो। जिन लोगों को कोई लीवर, किडनी या हार्ट की कोई गंभीर बीमारी है तो ऐसे लोगों को इसके बारे में अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोगों के लिए dizone tablet को लेना recommended नहीं है। और जिन लोगों को मेंटल इलनेस यानी जिन लोगों का दिमाग अच्छी तरह काम नहीं करता है, ऐसे लोगों के लिए भी dizone tablet को लेना recommended नहीं है। अगर आपको dizone tablet को लेते समय त्वचा या आंखों में पीलापन, त्वचा पर रैशेज, पेट में तेज दर्द, डार्क कलर का पेशाब आना या आपके मूड में बहुत ज़्यादा बदलाव आता है तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। dizone tablet एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना न तो इस दवा को लेना चाहिए और न ही किसी को देना चाहिए, क्योंकि बिना डॉक्टर की सलाह के dizone tablet को लेना कभी कभी जानलेवा भी साबित हो सकता है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना इस दवा का उपयोग न करें। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।